सभी भाइयों बहनों के आपके अपने चैनल YCT BOOKS में एक बार फिर से स्वागत है। प्लीज़ जो भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। उसके बगल में बेल आइकन है उसे भी दबा देंगे, जिससे कि नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए पहुंच जाया करेगी। देखिए, मैं बता दूं कि डेली आप लोगों के लिए करंट अफेयर्स की वीडियोस प्रोवाइड की जाती है। उसी कड़ी में आज 1 जुलाई के जितने भी करंट के क्वेश्चन थे सारे क्वेश्चन को इसके अंतर्गत कवर किया गया है। साथ में इसकी PDF भी प्रोवाइड की जाती है। अगर आप इसकी PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़कर आसानी से इसकी PDF भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए हम लोग आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और पहले क्वेश्चन को लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस राज्य में हरित हरम कार्यक्रम का छठा संस्करण का शुभारंभ किया गया है। पूछा जा रहा है कि हरित हरम कार्यक्रम का छठा संस्करण का शुभारंभ किया गया और किसके द्वारा किस किस राज्य में किया गया, तो ये तेलंगाना गवर्नमेंट में किया गया। तेलंगाना गवर्नमेंट के जो फिलहाल में वहाँ पर चंद्रशेखर राव हैं उन्हीं के द्वारा ये स्टार्ट किया गया। बात करें कि इसके अंतर्गत क्या होगा, तो याद रख लीजिएगा 230 करोड़ पेड़ों को, याद रख लीजिएगा 230 करोड़ पेड़ों को लगाने की बात इसके अंतर्गत कही गई है। और ये स्पेशली फॉर याद रख लीजिएगा कि जो इसका उद्देश्य है आप लोगों को पता होता है कि हर राज्य में जो वनों का प्रतिशत होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, 33% होनी चाहिए। हालांकि पूरे राज्यों में होना चाहिए और पूरे एक कंट्री में भी जो वनों का प्रतिशत होना चाहिए वहाँ की जनसंख्या जो मतलब एरिया होता है उसके हिसाब से 33% जो होना चाहिए वहाँ पर वन होने चाहिए, जो कि हमारे मतलब स्वास्थ्य वगैरह के लिए जो लाभदायक हो सकता है। तो यहाँ पर अभी कितना है, 24% है और इसी को बढ़ाकर 33% करने के लिए ये 230 करोड़ पेड़ों को लगाने के लिए अभी हरित करी हरित हरम कार्यक्रम चलाया जा रहा है और इसी का छठा संस्करण का शुभारंभ किया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे जरूर ध्यान दीजिएगा। अच्छा, हम लोगों ने अभी पढ़ा था कुछ दिन पहले ही, क्या पढ़ा था कि पर्यावरण दिवस मनाया गया था। किस दिन मनाया गया था? 5 जून को जो हमारा पर्यावरण दिवस मनाया गया था। इसी दिन हमारा क्या स्टार्ट किया गया था, नगर वन कार्यक्रम स्टार्ट किया गया था। कौन सा नगर वन कार्यक्रम स्टार्ट किया गया था? और इसी में बताया गया था कि 145 करोड़ पेड़ों को लगाने की बात कही गई है। कितने करोड़ पेड़ों को? 145 करोड़ पेड़ों को लगाने की बात कही गई थी। ठीक है, बात कर ले हम तेलंगाना की, तो इसकी कैपिटल क्या है? तो इसकी कैपिटल है हैदराबाद। और के चंद्रशेखर राव जो है फिलहाल में सीएम के रूप में बने हुए हैं। और तमिलिसाई रघु सुसुराजन जो फिलहाल में बने हुए हैं यहाँ पर गवर्नर के पद पे बने हुए हैं। ठीक है, सुंदरराजन। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस संगठन ने चाइना के उपकरणों पर प्रतिबंध लगा दिया है। पूछा जा रहा है कि किस संगठन के द्वारा जो भी चाइना के उपकरण है उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हम लोग देख ले रहे हैं। तो I W F, I W F की बात कर ले तो Indian Indian weight lifting federation, इसी के द्वारा भी क्या किया गया, इसी पर प्रतिबंध लगाने की बात आई है चाइना के जितने भी उपकरण हैं इन्हीं के ऊपर। ठीक है, अच्छा बात कर लेंगे कि ये क्यों लगाया गया है, तो अभी जो इंडियन वेट लिफ्टिंग के जो भी आप लोगों की चीज़ों देखते हैं, ठीक है, जैसे ये होता है, इसके अंदर बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो क्या की जाती थी, प्रयोग की जाती थी चाइना के सामानों को, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा खराबी देखने को मिली। इसी की वजह से इंडियन क्या किया गया, इंडियन वेटलिफ्टिंग जो फेडरेशन है उनके द्वारा बैन कर दिया गया है। आप लोगों को पता होगा इसके अलावा भी कि अभी हमारी जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा 59 एप्लीकेशंस को क्या कर दिया गया है, पूरी तरह से बैन करने की बात सामने आई थी। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे जरूर ध्यान दीजिएगा। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस देश ने 2023 तक अपने पर्यटकों को स्पेस वॉक पर ले जाने की बात कही है? पूछा जा रहा है कि 2023 तक अपने पर्यटकों को स्पेस वॉक पर ले जाने की बात किसके द्वारा कही गई है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा रसिया। अर्थात तो रूस ने अभी क्या कहा है कि 2023 तक, इंपॉर्टेंट डेट है, इसे भी याद रख लीजिएगा सन को, 2023 तक स्पेस वॉक मतलब जो भी पर्यटक होंगे उनको स्पेस में ले जाने की भी बात सामने आई है। और किसके द्वारा कहा गया है? तो ये रसिया के द्वारा कहा गया है। रसिया की बात कर लेंगे, यहाँ पे कैपिटल क्या है? मास्को है। यहाँ की करेंसी रूबल है और व्लादिमीर पुतिन जो है राष्ट्रपति के पद पर यहाँ पर बने हुए हैं। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा 28 जून से 12 जुलाई तक 2020 तक संकल्प पर्व मनाने की बात कही गई है। कब से कब तक? 28 जून से 12 जुलाई तक ये चलने वाला है। इंपॉर्टेंट है, जरूर ध्यान दीजिएगा। और किस पर्व को मनाने की बात कही गई? संकल्प पर्व की मनाने की बात कही गई। अच्छा, इसके अंतर्गत क्या होगा ये भी जान लेते हैं। तो देखिए, इसके अंतर्गत क्या होगा कि इसके अंदर इस पहले किसके द्वारा स्टार्ट किया गया ये पहले जान लीजिए। तो ये संस्कृति मंत्रालय के द्वारा स्टार्ट किया गया है। संस्कृति मंत्रालय के द्वारा स्टार्ट किया गया। इसका इसके उद्देश्य क्या रहा तो याद रख लीजिएगा, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसको आह्वान किया गया और इसमें बताया गया कि जितने भी कर्म सरकारी कर्मचारी मतलब कार्यालय होते हैं वहाँ पे प्रत्येक कार्यालय के बगल में पाँच पाँच पेड़ों को लगाने की बात कही गई है। यहाँ जो पहले हैं उसके अलावा और जहाँ पे नहीं है वहाँ पे तो सर्टेन है, पाँच पाँच पेड़ों को लगाने की बात कही गई है, जिससे कि क्या हो, वनों में और शुद्ध हवा वहाँ पे प्राप्त हो सके। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे जरूर ध्यान दीजिएगा। यहाँ से दो पॉइंट बने हैं। अभी तेलंगाना गवर्नमेंट के द्वारा 230 करोड़ पौधों लगाने की बात जो कहा गया था वो भी हम लोगों ने देखा। हरित हरम के तहत छठवां संस्करण का आयोजन किया गया था और यहाँ पर सांस्कृतिक मंत्रालय के द्वारा जो अट्ठाईस जून से बारह जुलाई तक क्या किया जाएगा, संकल्प पर्व मनाने की बात कही गई है। इसका आह्वान किसके द्वारा किया गया? पीएम मोदी जी के द्वारा किया गया। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ कि हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला लाइकेन पार्क तैयार किया गया है? पूछा जा रहा है कि लाइकेन पार्क भारत के किस राज्य में तैयार किया गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अभी हाल ही में उत्तराखंड में है। उत्तराखंड में लाइकेन पार्क तैयार किया गया। लाइकेन से आप लोग समझ सकते हैं ये बहुत मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ों में क्या होता है, उपयोगी साबित होता है। ठीक है, जो लाइकेन होता है, ये लाइकेन आप लोगों को पता होगा कि जो भी कॉस्मेटिक वगैरह चीज़ें होती हैं, चाहे बहुत सी जैसे आप लोग देखते हैं मतलब हम लोग लाइव में प्रयोग करते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे लाइकेन के द्वारा हम लोग बनाते हैं। ठीक है, तो अभी उत्तराखंड के पिथौरागढ़ ज़िले में इसको बनाया गया है लाइकेन पार्क और इसके अंदर जो भी चीज़ें लाइकेन से होगी सारी चीज़ों को इसके अंदर कलेक्ट किया जाएगा और पूरे विश्व स्तर पर इसको फैलाने की बात कही गई है। ठीक है, उत्तराखंड की बात कर ले तो कैपिटल देहरादून बनी है। और बात कर लें कि देखिए कैपिटल तो देहरादून है, लेकिन अभी कुछ दिन पहले ही इसकी एक ग्रीष्मकालीन कैपिटल बनाई गई है। और क्या बनाई गई है? गिरिसेण बनाई गया है। क्या बनाया गया? गिरिसेण बनाया गया। जो लोग पीछे की वीडियोस देखे उनको पता होगा कि अभी यहाँ पर दो कैपिटल बना दिया गया, एक ग्रीष्मकालीन और ये शिमला जो देह सॉरी देहरादून जो है यहाँ पर क्या बनाया गया, ठंडा कैपिटल है, और जो ग्रीष्म बनाया गया ग्रीष्म कैपिटल बना दिया गया है। सीएम की बात कर ले, त्रिवेंद्र सिंह रावत जो है फिलहाल यहाँ पर सीएम के पद पर बने हैं और बेबी रानी जो मौर्य हैं यहाँ पर अभी गवर्नर के पद पर बने हुए हैं। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किसने राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद की अध्यक्षता की है? पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय उत्पादा उत्पादकता परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अभी हाल ही में पीयूष गोयल के द्वारा किया गया है। अच्छा, बात कर ले कि इसको कहीं कहीं शॉर्ट फॉर्म में भी देखने को मिलता है, एनपीसी देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं? राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद कहते हैं। और इसी का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? पीयूष गोयल के द्वारा किया गया है। बात कर ले कि इसकी उनचासवीं गवर्निंग अभी हुई है, याद रख लीजिएगा, ये भी पूछा सकते हैं कि कौन सी ये भी गवर्निंग हुई है और इसका बैठक किसके द्वारा किया गया है? तो पीयूष गोयल के द्वारा किया गया है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? अगला नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि हाल ही में किस खेल संगठन के द्वारा रोड टू टोक्यो लॉन्च किया गया है? बात कर ले रहे हैं कि रोड टू टोक्यो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आई ए ए एफ, अर्थात international association of athletics federation. मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, international association of athletics federation के द्वारा क्या किया गया है कि अभी हाल ही में इस रोड टू टोक्यो लॉन्च किया गया है। अच्छा, बात कर ले हम इसकी आई ए एफ की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 17 जुलाई 1912 को हुई थी। कि कब को हुई थी? 17 जुलाई 1912 को हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मोनाको में है। और बात कर ले कि फिलहाल में हेड कौन बने हैं, तो सेबेस्टियन कोए बने हुए हैं। कौन? सेबेस्टियन कोए, याद रख लीजिएगा, इसे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपके लिए। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस भारतीय एम्पायर को आईसीसी के एलिन पैनल में शामिल किया गया है? पूछा जा रहा है कौन सा ऐसे भारतीय हैं जिनको आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के अंदर क्या किया गया, शामिल किया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नितिन मेनन। कौन है? नितिन मेनन को भी क्या किया गया, इसके अंतर्गत शामिल किया गया। आईसीसी की बात कर ले तो इसके सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, तो यूएई में है। कहाँ पे? यूएई के दुबई में है। और बात करें कि स्थापना कब हुई थी, तो 1909 में हुई थी। सीईओ कौन है, तो मनु साहनी इसके फिलहाल में सीईओ के पद पर बने हुए हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं जितना यहाँ से आप लोग इसे कवर कर लीजिएगा, ठीक है। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में आनंदीबेन पटेल को किस राज्य का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है? पूछा जा रहा है कि आनंदीबेन पटेल को किस राज्य का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के अतिरिक्त प्रभार के रूप में दे दिया गया है। बात कर ले कि हम मध्य प्रदेश की, तो अभी कुछ दिन पहले ही अभी जो यहाँ के जो फिलहाल में अभी जो माने जाते हैं कि अभी जो नियुक्त हुए थे कौन थे? लालाजी टंडन। याद रख लीजिएगा लालाजी टंडन। तो इनका अभी जो तबीयत है काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो गया था, इसी की वजह से हॉस्पिटल में इनके भर्ती होने की वजह से यहाँ की जो कार्यभार देखने के लिए जो राज्यपाल को सौंपा गया है, तो अभी फिलहाल में किसको सौंप दिया गया, तो आनंदीबेन पटेल को। बात यहाँ पे क्वेश्चन बन जाती है कि आनंदी पटेल बेन पटेल अभी एक फिलहाल में कहाँ के हैं, तो ये उत्तर प्रदेश की हैं। कहाँ की हैं? उत्तर प्रदेश की हैं। और इन्हीं अभी इन्हीं को क्या कर दिया गया, मध्य प्रदेश का। अच्छा, मध्य प्रदेश की बात कर ले तो मध्य प्रदेश से बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चन बने हैं, पीछे आप लोग जरूर देख लीजिएगा। मध्य प्रदेश से दूसरा पॉइंट आप लोगों को बता दें, इसको सोया प्रदेश के नाम से जाना जाता है, इसको हृदय प्रदेश के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ से ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए बनते हैं, ठीक है, तो इसे ज़रूर ध्यान दीजिएगा। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में देश का पहला प्लाज्मा bank बनाया गया है? पूछा जा रहा है कि कि हाल ही में किस देश में या राज्य में केंद्र शासित प्रदेश में पूछा जा रहा है कि प्लाज्मा bank को बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अभी दिल्ली में बनाया गया है। अच्छा, ये प्लाज्मा bank आप लोगों को मैं बार बार बता चुका हूँ कि प्लाज्मा क्या होता है और प्लाज्मा की जो डोनर आप लोग समझ सकते हैं कि क्यों होता है। तो देखिए, मैं फिर से बात बता दे रहा हूँ आप लोगों के लिए, जो प्लाज्मा होता है ये क्या करता है कि जैसे हम, मेरे को मान लीजिए कोरोना हुआ, ठीक है, उस पेशेंट को कोरोना होने के बाद से वो उसको जब ठीक कर दिया जाता है, पूरी तरह से ट्रीटमेंट देकर उसे ठीक कर दिया जाता है, तो उसकी ब्लड वगैरह की जो भी सैंपल वगैरह होते हैं उसको पास में रख लिया जाता है और उसी से क्या किया जाता है, उसी को जब लेकर किसी के अंदर उसको डाला जाता है, जिसकी वजह से उसकी इम्यून सिस्टम बढ़ गई बढ़ गई होती है या जो भी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ गई होती है, इसी की वजह से तो कोरोना को हरा सकता है। और जब हरा देता है तो उनकी जो मतलब बॉडी से जो भी चीज़ें को लिया जाता है उसको क्या किया जाता है, जिसके में कोरोना हुआ हो तो उसको ट्रांसफ़र किया जाता है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, प्लाज्मा थेरेपी कहते हैं, ठीक है। जब उसके अंदर से कोई भी चीज़ों को जो भी इम्यून जो भी चीज़ें होता है उसको लेकर और उसके अंदर ट्रांसफ़र करते हैं, जिससे कि वजह से उसकी प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ावा मिल जाता है और वो सही हो जाता है वो व्यक्ति। तो इसी के लिए हम क्या करते हैं, प्लाज्मा को एक दूसरे से लेते हैं। और यही प्लाज्मा bank की स्थापना कहाँ पे की गई? भारत का पहला, याद रख लीजिएगा, भारत का पहला प्लाज्मा bank स्थापित किया गया। कहाँ पे किया गया है? दिल्ली में किया गया। दिल्ली की बात कर ले तो अरविंद केजरीवाल फिलहाल में सीएम बने हुए हैं और यहाँ पे उपराज्यपाल के पद पर कौन बने हुए हैं? तो अनिल बैजल जो बने हुए हैं यहाँ पे उपराज्यपाल के पद पर, ठीक है। देखिए, मैं बात कर लूँ कि मैं कुछ इंपॉर्टेंट नोट भी रख देता हूँ, उसके बारे में भी हम लोग देख ले रहे हैं। तो हाल ही में आई आई ए सी बेंगलुरु ने बैक्टीरिया की कोशिका झिल्ली को नष्ट करने के लिए, इंपॉर्टेंट है ध्यान दीजिएगा, बैक्टीरिया की कोशिका झिल्ली को नष्ट करने के लिए नैनो एंजाइम को विकसित किया है, ठीक है। पूछा सकता है कि किसके द्वारा नैनो एंजाइम को विकसित किया गया है जो कि बैक्टीरिया व कोशिका झिल्ली को नष्ट कर देगा, तो आई आई ए सी बेंगलुरु के द्वारा क्या किया गया है, इसको नष्ट करने की बात कही गई है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे जरूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में जी ट्वेंटी शिक्षा मंत्रियों की विशेष वर्चुअल बैठक में भारत की तरफ से किसके द्वारा भाग लिया गया है, पूछा जा सकता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा। रमेश पोखरियाल निशंक जो कि हमारे फिलहाल में शिक्षा के कार्यभार वगैरह देखते हैं, इन्हीं के द्वारा क्या किया गया है, अभी इसके अंतर्गत जी ट्वेंटी की जो शिक्षा मंत्रियों की जो बैठक हुई है इसमें भाग लिया गया भारत की तरफ से। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी आप लोगों के लिए बन सकता है। देखिए, इसके आंसर की प्रोवाइड की हुई है, अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप YCT पब्लिकेशन पर जुड़कर आसानी से इसकी पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो मैक्सिमम लोग हमारे चैनल से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। और मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए वाई सी टी हर प्रकार की बुक्स अवेलेबल कराती है। अगर किसी प्रकार की बुक्स को परचेज करना चाहते हैं तो आप हमारे साइट से जुड़कर आसानी से इसकी बुक्स के बारे में देख सकते हैं कि बुक्स किस किस प्रकार की आती है, कहाँ से आप लोग इसको खरीद सकते हैं। तो ये सब सारी चीज़ को भी आप लोगों को बताया जाता है। तो मैक्सिमम लोग हमारे चैनल से जुड़िए, चैनल को शेयर कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू.